हेल्दी सुनते ही दिमाग में आता है बोरिंग पर आज के इस सूप की डिलिशिसनेस की गयारेंटी हमारी है तो चलिए शुरू करते हैं पर उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट करना ना भूलें तो इस हेल्दी सूप के लिए हम लेंगे 600 ग्राम दो भाग में कटे टमाटर, आधा किलो गाजर और दो बीट अब गाजर और बीट को पील करके बस सीधा स्लाइस कर लेंगे आप मन चाहें शेप में कट कीजिए बस मेजरमेंट यही रखने हैं अब एक कुकर लेंगे और इसमें बारी-बारी करके टमाटर, गाजर और बीट को अड़ कर देंगे ध्यान रखिए टमाटर हमें एकदम लाल-लाल वाला ही यूज करना है अब इसमें मेजर करके पूरा एक लीटर पानी हम अड़ कर देंगे और याद रखिए कोई नमक इस पॉइंट पर अड़ नहीं करना है फिर प्रेशर कुक करेंगे हम एक सीटी हाई फ्लेम पर और एक सीटी लो फ्लेम पर बस फिर गैस बंद कर दीजिए और अपने आप ही इसका प्रेशर रिलीज होने का वेट करिए कुकर के खुल जाने पर हम स्ट्वेनर से सबजी और पानी को सेपरेट कर लेंगे और टमाटर की उपरी लेयर ये स्किन को आराम से निकाल देंगे इससे सूप में थोड़ी और स्मूधनेस आईगी सिंस हम बल्क में सूप बना रहे हैं तो इसे दो पार्ट में हम ग्राइंड करेंगे और एकदम स्मूध पेस्ट बना लेना है और वापस से सेम पानी में सारा मिक्षर हम आड़ कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी आ गई है अब इसकी फ्लेवरिंग के लिए हम एक बढ़िया सा तड़का रेडी करेंगे उसके लिए एक कड़ाई में हम सिर्फ एक स्पून गी लेंगे गरम हो जाने पर उसमें जीरा, कुटी काली मिर्च, डाल चीनी का टुकड़ा, तीन कुटी हुई लॉंग, दो इलाइची और थोड़ी सी हींग, दो कश्मीरी लाल मिर्च को तोड़कर आड़ कर देंगे इन में से कोई भी चीज आप स्किप मत करिएगा, अब इसके अच्छे से अरोमाटिक होने का वेट करेंगे और खुश्बू आते ही सारा सूप मिक्षर कड़ाई में एक दम अराम से पलट देंगे अब इसमें नमक आड़ करेंगे और सबसे इंपोर्टेंट इंग्रीडियंट छोटी सौफ का पाउडर मिलाएंगे ये गेम चेंजर है इस सूप का और साथ में आड़ करेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर अब हर चीज आराम से आप मिला लीजिए अब बस सिर्फ एक बॉइल आने का वेट है और हमारा सूप रेड़ी हो जाएगा अच्छा ये सारा प्रोसेज हम लो फ्लेम पर कर रही है अब देखिए एक अच्छा बॉइल आ गया है तो बस अब थोड़ा सा हनी आड़ कर देंगे और ग्यास आफ करके बस हनी मिक्स करने के लिए एक फाइनल स्टर करेंगे ये सूप एक बार जरूर ट्राइ करिए और अगर वेट लॉस जरनी पर है तो स्पेशली इसको रेगलर डाइट में आड़ करिए चलिए अब फिर मिलते हैं तब तक के लिए टेक केर